आप में से जो भी लोग separation को लेके बहुत सारे कंप्लेन लेके आ रहे हैं कि मैम हम दोनों के बीच separation काफ़ी लंबी time से चल रही है, बट फिर भी हमारे लाइफ में हमारा जो डिवाइन मास्कुलिन है वो रिटर्न नहीं आ रहा है, तो आप लोगों के लिए मैं एक सॉलिड एग्जाम्पल को लेके आई हूँ। आप लोग खुद से रिलेट करके देखेंगे कि आपकी ये जो separation है ये लंबी time तक क्यों चल रही है। ओके, देखिए गाइज, अभी क्या, अभी समर सीजन चल रही है, राइट। तो दिन में इतनी धूप हो रही है, मतलब नौ बजने के बाद आप अगर ऐसे बाहर निकलेंगे तो आपको सनस्ट्रोक हो ही जाएगा, ठीक है, क्योंकि अभी सोलर फ्लेयर की एनर्जी इतना ज़्यादा है। सोलर मतलब सन की जो इंटेंसिटी है, सन की जो आ, मतलब जो रे है, सन रे जो है, उसका हीट इतना ज़्यादा है, आप उसे सह नहीं पाएंगे, राइट। तो इसको मैं एग्ज़ाम्पल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूँगी, क्योंकि आप लोग जो सोच रहे हैं, समझ रहे हैं कि यूनियन जो है, यूनियन के टाइम आप लोगों की आ, मतलब आँखों के सामने से इल्यूजन हट जाता है, राइट। तो इल्यूजन कब हटता है? जब लाइट आता है, ओके। तो लाइट कब आता है? जब दिन होता है, जब सूरज निकल निकलती है तब दिन होता है, राइट। तो ये जो अभी का जो दिन का टाइम है, इसको आप यूनियन का टाइम ले लीजिए और रात का जो टाइम है इसको आप separation का टाइम ले लीजिए, ओके। आप अभी रिलेट कर पाएंगे कि आप दोनों के बीच यूनियन क्यों आ, नहीं होती है, क्यों आपको separation में बहुत ज़्यादा time तक रखा जाता है, ओके। तो जैसे कि मैंने बोला कि अभी आ, समर सीजन चल रही है, तो सन की जो रे है, मतलब आ, दिन में जो टेम्परेचर है 35 डिग्री टेम्परेचर हो जाता है, तो दिन में आप लोगों को इतना ज़्यादा इरिटेशन फील हो रहा होगा कि आप आ, सोच रहे होंगे, आप सब वेट कर रहे होंगे कब रात कब आएगी, राइट। तो दिन में आप सभी को इरिटेशन फील होता है क्योंकि आ, सन की जो रे होता है, सन की जो टेम्परेचर होता है, ये बहुत ज़्यादा हाई होता है, जिसकी वजह से आपको जलन होती है, आपको बहुत ज़्यादा इरिटेशन फील होता है, आप अच्छे से कोई भी काम नहीं कर पाते हैं, ना ही अच्छे से सो पाते हैं। मतलब जिन लोगों के घर में एसी है वो लोग अच्छे से आराम कर रहे हैं, जिन लोगों के घर में एसी नहीं है या फिर कोई कूलर नहीं है वो लोग <laughs> मतलब उनकी ज़िंदगी पूरी तरह जहन्नुम बन रही है, राइट। तो आ, सारे लोग जो धूप में पूरी तरह घायल हो जाते हैं वो लोग आ, रात को वेट करके बैठते हैं कि कब रात आएगी, कब इवनिंग आएगी, मतलब इवनिंग में अच्छी हवा चलती है तो आप सबको ठंडक बहुत अच्छी लगती है, ठीक है। तो बहुत सारे सारे लोग अभी आ, रात को वेट करके बैठते हैं, ठीक है। तो इसी को आप अपना सेपरेशन में रिलेट करके देखिए, ओके। तो जैसे कि मैंने बोला कि दिन का टाइम आपकी यूनियन का टाइम है, रात का टाइम आपकी सेपरेशन का टाइम है, ठीक है। तो अगर पूरी तरह ऐसे दिन चलती रहेगी, रात नहीं आएगी, तो आपकी हालत क्या होगी? मतलब धूप नहीं जाएगी, सूरज नहीं डूबेगी, तो आपकी हालत क्या होगी? ये पूरी धरती जल जाएगी, राइट। तो इस सृष्टि को बचाने के लिए रात को आना ही पड़ेगा, ठीक है, सूरज को डूबना ही पड़ेगा, ओके। नहीं तो आ, हमारी जो लाइफ है, हम इस धरती पे, मतलब ये धरती नहीं रहेगी, ना ही हम रहेंगे, ना हमारा जो ट्विन रहेगा, मतलब कुछ भी, सब कुछ डिजास्टर हो जाएगा, राइट। आप लोग समझ पा रहे होंगे क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत मैच्योर हो गए हैं, आप लोग स्पिरिचुअलिटी में हैं, तो आप लोग ये जो सिंपली मैं कुछ बोल रही हूँ आप लोग इसे रिलेट कर पा रहे होंगे, ठीक है। तो अगर एक दिन अगर रात नहीं होगी, एक महीना तो छोड़िए, आप एक दिन अगर रात नहीं होगी तो आपकी हालत क्या होगी, आप लोग थोड़ा समझने की कोशिश करिए, ठीक है। मतलब ये धरती जो है ये पूरी तरह जल के राख हो जाएगी, ओके। और धरती तो जलेगी, ना ही आप रहेंगे, ना हम रहेंगे, ना हमारा ट्विन रहेगा, ना आपका प्यार रहेगा, ना आपको पेन फील होगा, ठीक है। ठीक उसी तरह अगर आप दोनों के बीच सेपरेशन नहीं होगी, आप लोग खुद बताइए कि आप लोगों के साथ क्या होगा। देखिए गाइस, मैं इस एग्जांपल को इसलिए दिया क्योंकि TWINFLAMES जो होते हैं उन दोनों की सोल की इंटेंसिटी इतनी हाई है, उन दोनों को अगर यूनियन में बहुत लंबी time तक रखा जाएगा तो वो दोनों ज़्यादा दिन तक साथ में नहीं रह पाएंगे, ओके। इसलिए उन दोनों को बीच-बीच में सेपरेशन में डाला जाता है, ओके। आप इस एग्जाम्पल को रिलेट करके देखिए, आपको समझ में आ जाएगी, ओके। दिन के बाद रात आता है, रात के बाद दिन आता है, ठीक है ना। बस दिन चलेगी ना रात ही रात होगी। लाइट के बाद अंधेरा को आना ही पड़ेगा, अंधेरा जाने के बाद लाइट को आना ही पड़ेगा। ऐसे ही अगर चलेगा तो ये धरती चलेगी, नहीं तो ना कोई इस धरती पे जन्म होगा, ना कोई मरेगा, ठीक है। तो ये सृष्टि का नियम है, आपको इसे एक्सेप्ट करना है, ठीक है। तो आप अगर इस चीज़ को समझ जाएंगे ना, तो ये जो सेपरेशन का जो इल्यूजन है, इस इल्यूजन में आप अपना सारा जो भी इनो वर्क है इसे कंप्लीट कर लोगे। ना ही आपके मन में कोई डाउट रहेगा, ना आपके मन में यूनियन के लिए उतना क्रेविंग रहेगा, ना आप कोई कंप्लेन लेके आओगे कि मैम हमारे बीच क्यों इतने दिन तक सेपरेशन चल रही है, ठीक है। हो सकता है जिन लोगों के बीच ज़्यादा दिन तक सेपरेशन चलता है, आप लोग समझ जाइएगा कि आप लोग मास्टर सोल है, ठीक है। आप लोगों की सोल की जो इंटेंसिटी है वो इतना ज़्यादा हाई है, अगर आप लोगों को अभी यूनियन में लाया जाएगा, आप लोगों की जो एनर्जी है, आप दोनों अगर यूनियन में आ जाएंगे तो आप लोगों की सोल उस हेवी एनर्जी को टॉलरेट नहीं कर पाएगी, ठीक है। आप लोगों की डेथ भी हो सकती है या फिर आप पूरी तरह इम्बैलेंस भी हो सकते हैं, ठीक है। जैसे इस एग्जाम्पल को मैंने दिया, इस धूप वाली एनर्जी, जो दिन वाली एनर्जी अगर धूप ऐसे पूरे 24 घंटे चलेगी तो क्या होगी, आप लोग समझने की कोशिश करिए। ठीक उसी तरह आप लोगों को अगर बस यूनियन में रखा जाएगा बिना कुछ किए, बिना आप अपने आप को बैलेंस करके अगर आप दोनों की यूनियन हो जाए तो आप लोगों की सोल की जो एनर्जी है उस एनर्जी से आप डिस्ट्रॉय भी हो सकते हैं, ठीक है।